हेलो स्टूडेंट, आज हम class 10th के exercise-1.3 का सॉल्यूशन करेंगे। इससे पहले का वीडियो देखने के लिए आप प्लेलिस्ट में जाके चेक कर लीजिए, जैसे कि exercise-1.2, 1.1, exercise-1.2, 1.1 का सॉल्यूशन प्लेलिस्ट में है। और सबसे महत्वपूर्ण जो क्लास है वो है class 10th के इंट्रोडक्शन क्लास, जो हमारा कि फर्स्ट वीडियो है 10th के लिए, तो आप वो वहाँ पे जाके देख लीजिए। और आपको इस चैप्टर को पढ़ने के लिए नंबर सिस्टम को आना बहुत ज़रूरी है। अगर नंबर सिस्टम आपको नहीं आता है तो इसको समझने में थोड़ी दिक्कत आ सकती है। तो इसीलिए इंट्रोडक्शन क्लास में मैंने सारे नंबर सिस्टम को बहुत अच्छी तरह से वहाँ पे दिखाया इस वीडियो में, तो प्लीज़ आप जाके वहाँ पे देखिए और एक्सरसाइज class 10th के इंट्रोडक्शन क्लास आप ज़रूर देख लीजिएगा। फिर भी अगर आपने नंबर सिस्टम के बारे में आपको जानकारी नहीं है तो भी मैं इस वीडियो में समझाने की पूरा कोशिश करती हूँ। आप प्लीज़ आप पूरा वीडियो को देखिए, तभी आपको कुछ समझ में आएगा। तो चलिए देखिए, यहाँ पे जो है सिद्ध कीजिए कि रूट पाँच एक अपरिमेय संख्या है। क्या है ये हमारा 1.3 का ये जो क्वेश्चन है ये बिहार बोर्ड के थ्रू से बहुत इंपॉर्टेंट है। अब बदल बदल के आपको दे सकता है, जैसे कि यहाँ पे रूट थ्री दे दे, रूट दो दे दे, लेकिन ये 2 नंबर या 5 नंबर में एक क्वेश्चन तो रहेगा ही। तो ये बिहार बोर्ड के थ्रू से बहुत इंपॉर्टेंट है। चलिए आज हम इसका सॉल्यूशन देखते हैं। पहला क्वेश्चन हमारा क्या है देखिए, तो देखिए हमारा पहला क्वेश्चन क्या है कि सिद्ध कीजिए, सिद्ध कीजिए कि रूट पाँच एक अपरिमेय संख्या है। क्या है कि सिद्ध कीजिए कि रूट पाँच एक अपरिमेय संख्या है। तो सबसे पहले आपको परिमेय संख्या का नॉलेज होना चाहिए, तो आप अपरिमेय संख्या को बहुत अच्छी तरह समझ जाएंगे, परिमेय और अपरिमेय दोनों को। तो परिमेय और अपरिमेय किसे कहते हैं, तो चलिए आज हम इसको आपको समझाते हैं अच्छी तरह से। देखिए पहले परिमेय संख्या और परिमेय संख्या सिद्ध करने के लिए कह रहा है, तो सबसे पहले आपको परिमेय संख्या का नॉलेज होना चाहिए। यहाँ पे देखिए क्या है, परिमेय संख्या किसे कहते हैं, परिमेय संख्या उसे कहते हैं, देखिए वे सभी संख्या जो पी बाई क्यू के रूप में हो, क्या हो, जो पी बाई क्यू के रूप में हो। परिमेय संख्या को हम इंग्लिश में क्या कहते हैं, रेशनल नंबर। क्या कहते हैं, रेशनल नंबर। वे सभी संख्याएं जो पी बाई क्यू के रूप में हो और जहाँ पी और क्यू पूर्णांक संख्या हो तथा क्यू बराबर नहीं हो जीरो, तो उन्हें परिमेय संख्या कहते हैं। जैसे कि देखिए एग्जाम्पल में थ्री बाय फोर है ना, यहाँ पे क्या है थ्री बाय, देखिए यहाँ पे क्या है three by four, three by four है। अगर हम इसको देखिए यहाँ पर देखिए ये P और P by Q, P by Q का मतलब क्या हुआ, भिन्न के रूप में क्या रहना चाहिए, भिन्न के रूप में। जहाँ क्या होना चाहिए, क्यू बराबर नहीं हो जीरो, क्या होना चाहिए, क्यू बराबर नहीं हो जीरो। तो यहाँ पर क्यू बराबर नहीं है जीरो, तो आप कहिए, आप एक बात बताइए हमको, क्या दो ये एक परिमेय संख्या है, बताइए, है नहीं, तो पर ये पर दो परिमेय संख्या है या नहीं, तो ये बिल्कुल है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे देखिए, अगर आप बहुत सारे क्वेश्चन सॉल्व करते होंगे तो वहाँ पे आपको जब भी कोई मतलब कि ये क्यू के रूप में या हर में कुछ नहीं रहता है तो वहाँ पे आप वन देते हैं ना, देते हैं, तो यहाँ पर हमारा क्यू बराबर वन हो गया, तो ये हमारा पी बाई क्यू के रूप में रहेगा। तीन हुआ, चार हुआ, जितना भी होता है वो सब पी बाई क्यू के रूप में। अब आप कहिएगा कौन सा पी बाई क्यू पे नहीं रहता है, पी बाई क्यू के रूप जिसके जैसे कि देखिए ये रहा, इसमें क्या है क्यू बराबर जीरो आ गया, तो ये हमारा परिमेय संख्या होगा नहीं ना होगा। इसीलिए देखिए जैसे माइनस थ्री भी परिमेय संख्या है, माइनस फोर भी है, आप जीरो भी एक परिमेय संख्या है, क्या है जीरो भी परिमेय संख्या है। One two minus five three by four one by four minus two by three one point two four. आप देखिए, आप कहिएगा कि ये कैसे परिमेय संख्या है, तो देखिए, तो अगर आप क्लास नाइन्थ में पढ़े होंगे कि इसको अगर मतलब देखिए यहाँ हम इसको भिन्न के रूप में बदल सकते हैं ना, हम दशमलव काट के एक दिए और इसके बाद कितने अंक है वन टू, तो इसको क्या दे दिए, अब देखिए ये भिन्न के रूप में आ गया, आ गया ना, तो ये हमारा क्या हो गया परिमेय संख्या हो गया। अब ये देखिए दो पॉइंट यहाँ पर क्या है वन पॉइंट तीन, इसको भी हम अगर भिन्न के रूप में ला सकते हैं। अगर आप क्लास नाइन्थ में पढ़ेंगे तो इस चीज़ के बारे में आप पढ़े होंगे, क्लास नाइन्थ में इस चीज़ के बारे में आप पढ़े होंगे। तो परिमेय संख्या क्या हुआ, वे सभी संख्या जो पी बाई क्यू के रूप में हो और जहाँ पी और क्यू पूर्णांक संख्या हो तथा क्यू बराबर नहीं हो जीरो, तो उन्हें परिमेय संख्या कहते हैं। जैसे कि minus three minus four zero one two minus five three by four one by four minus two by three one one point two four, ये सब हमारा क्या है परिमेय संख्या। चलिए अब अपरिमेय संख्या के बारे में हम पढ़ते हैं। अब देखिए अपरिमेय संख्या किसे कहते हैं, क्या है यहाँ पे अपरिमेय संख्या किसे कहते हैं, तो वैसी संख्या, वैसी संख्या जो पी ये सिर्फ परिमेय संख्या की समझिए कि एक विपरीतार्थक है कि वैसी संख्या जो पी बाई क्यू के रूप में नहीं हो। परिमेय संख्या, परिमेय संख्या में क्या था जो पी बाई क्यू के रूप में हो, और वैसी संख्या जो पी बाई क्यू के रूप में नहीं हो, नहीं लिखी जाती हो, अर्थात परिमेय संख्या नहीं होती हो, उन्हें क्या कहते हैं, जो परिमेय संख्या नहीं है वही हमारा अपरिमेय संख्या कहते हैं। ऐसी संख्या पूर्ण वर्ग के रूप में नहीं होती है। जब पूर्ण वर्ग के रूप जो मतलब अपरिमेय संख्या होता है वो पूर्ण पूर्ण वर्ग के रूप में नहीं रहता है। पूर्ण वर्ग का मतलब क्या, देखिए यहाँ पे दो का स्क्वायर कितना हो गया, फोर हो गया, तो ये फोर हमारा क्या है पूर्ण वर्ग है ना, तो वही के रूप में नहीं रहता है। तो होता है ये, ये रूट के अंदर, इसको हम क्या बोलते हैं, इसको हम क्या बोलते हैं रूट, इसको क्या बोलते हैं हम रूट बोलते हैं। जो रूट के अंदर हो, क्या रूट के अंदर रखी जाती हो, रूट के अंदर रखी जाती हो। जैसे देखिए पाई, ये ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में बहुत बार पूछा है कि पाई हमारा कौन सी संख्या, पाई हमारा क्या है अपरिमेय संख्या। हाँ, इसका मान जो होता है, पाई का मान तो आप पढ़े होंगे कि पाई का मान बाईस बटा सात होता है। जब बाईस बटा सात दिया रहे तो ये हमारा परिमेय संख्या, लेकिन जब कोई हमको पाई के बारे में, पाई से संबंधित कोई भी चीज़ अगर उसमें पाई है तो वो हमारा निश्चित रूप से अपरिमेय संख्या ही होगा।
तो pi pi by three, two pi. आप देखिए यहाँ पे रूट के अंदर टू है, तो रूट के अंदर अगर टू है तो टू का कोई अब वर्गमूल होगा, होगा क्या? नहीं ना, ये पूर्ण वर्ग टू है ये नहीं, इसलिए अगर ये रूट में है तो ये अपरिमेय संख्या। अगर रूट के अंदर पूर्ण वर्ग रहता, अगर रूट के अंदर पूर्ण वर्ग रहता, इसके बारे में आप बहुत डिटेल से class 9th में पढ़े होंगे, अगर नहीं पढ़े भी होंगे तो भी आप इसको चैप्टर को अच्छे से जान लीजिएगा। देखिए यहाँ पे, यहाँ पे फोर है ना, फोर, तो यहाँ फोर देखिए, यहाँ फोर का पूर्ण वर्ग होता है, क्या होता है, टू उन्हें टू। आप, आपको पता है कि रूट में जो चीज़ रहता है वो अगर मतलब हमको मतलब जोड़े में मिल जाए, जोड़े में मिल जाए तो वो हमारा क्या होता है, रूट से बाहर आ जाता है। और ये उसका एक मतलब और भी अगर आप ऐसे भी समझ सकते हैं, टू का हो गया तो कितना हो गया, टू का पूर्ण वर्ग तो होता है, तो फोर का पूर्ण वर्ग टू पावर स्क्वायर हुआ, तो यहाँ पर दो है तो दो निकल गया। अब इधर जैसे कि देखिए यहाँ पे नाइन, तो नाइन का पूर्ण वर्ग तो है, थ्री का स्क्वायर होता है, तो यहाँ पर हमारा थ्री वापस आ जाएगा, तो ये हमारा क्या होगा, जिसका पूर्ण वर्ग हो और वो रूट में रहे तो वो हमारा परिमेय संख्या होता है, ना कि अपरिमेय संख्या होता है। तो यहाँ पर क्या है, जो रूट के अंदर जैसे pi, pi by three, two pi, root two, root three, देखिए तीन का पूर्ण वर्ग होता है क्या, नहीं होता है। रूट पाँच का होता है, नहीं होता है। सेवन रूट फाइव का होता है। यहाँ पे देखिए सेवन हमारा परिमेय संख्या है और रूट फाइव हमारा क्या है, अपरिमेय संख्या है। तो सेवन और रूट फाइव इन दोनों का मल्टीपल, अगर एक परिमेय संख्या और एक अपरिमेय समय संख्या का मल्टीपल हमेशा एक अपरिमेय संख्या होता है। ये आपको सिद्ध करने में बहुत काम आएगा। जैसे कि सेवन हमारा परिमेय संख्या होगा और रूट फाइव हमारा अपरिमेय संख्या हो गया, तो इन दोनों का मल्टीपल जो हुआ तो वो क्या होगा, एक अपरिमेय संख्या ही होता है। और टू प्लस परिमेय संख्या और एक अपरिमेय संख्या का योग हमेशा क्या होता है, अपरिमेय संख्या ही होता है। और सब्ट्रैक्शन भी हमारा अपरिमेय संख्या, परिमेय संख्या और अपरिमेय संख्या का डिवाइड या आप मल्टीप्लाई कीजिए, या आप सिर्फ एक परिमेय और एक अपरिमेय होना चाहिए। अगर मल्टीप्लाई, डिवाइड, ऐड, सब्ट्रैक्शन कुछ भी आप करेंगे तो वो हमारा अपरिमेय संख्या ही होगा। तो आपको I hope कि आप समझ गए होंगे परिमेय और अपरिमेय के बारे में। अगर आप परिमेय और अपरिमेय के बारे में अच्छी तरह से समझ गए हैं तो आपको सिद्ध करने में कोई दिक्कत नहीं आएगी। चलिए हम एक्सरसाइज के सॉल्यूशन प्रॉब्लम को सॉल्यूशन करते हैं। तो देखिए प्रश्नावली 1.3 में हमारा क्या सॉल्यूशन है कि सिद्ध कीजिए, प्रॉब्लम है सिद्ध कीजिए कि रूट पाँच एक अपरिमेय संख्या है, कि सिद्ध कीजिए कि रूट पाँच एक अपरिमेय संख्या है। तो चलिए इसका हम सॉल्यूशन करते हैं। तो वही क्वेश्चन को हमने कॉपी पर ले लिया। देखिए सिद्ध कीजिए कि रूट पाँच एक अपरिमेय संख्या है। तो यहाँ पे देखिए जब ऐसा क्वेश्चन रहे, कोई भी क्वेश्चन हो तो हम उसको विपरीत मानेंगे। क्या करेंगे, जब हम उसका सॉल्यूशन करने जाएंगे तो उसके हम विपरीत मानेंगे। जैसे कि यहाँ पे बोल रहा है कि सिद्ध कीजिए कि रूट पाँच एक अपरिमेय संख्या, अगर यहाँ पर दे दिया होता कि सिद्ध कीजिए या कि पाँच दे देता, पाँच देता तो सिद्ध कीजिए पाँच एक परिमेय संख्या, या कुछ भी दे दिया होता तो हम इसी तरह से इसका सॉल्यूशन करते। देखिए हम इसके क्या करेंगे, यहाँ पर क्या करना है क्वेश्चन में, सिद्ध कीजिए कि रूट पाँच एक अपरिमेय संख्या है।
तो सिद्ध करना तो माना माना कि रूट पाँच एक परिमेय संख्या क्या किया हमने? यहाँ पे, यहाँ पर सिद्ध करने का अपर में तो हमने इसको क्या विपरीत मान लिया। कोई भी क्वेश्चन अगर इस तरह करे तो आप उसका विपरीत ही मानेंगे। जैसे माना कि रूट पाँच एक परिमेय संख्या है, ठीक है। तो परिमेय संख्या हमारा किसके रूप में रहता है? पी वाई क्यू के रूप में। जरूरी नहीं है कि P Y P Y Q के रूप में हम ए ए बटा बी भी लिख सकते हैं, कुछ भी हम ए बी सी डी के लेटर कुछ भी लिख सकते हैं। तो यहाँ पर हमने क्या माना है? परिमेय संख्या को ए बटा बी। तो माना कि रूट पाँच एक परिमेय संख्या, ठीक है। तो रूट पाँच इक्वल टू ए और ए बाय बी, और जहाँ क्या ए और बी पूर्णांक हो, ए और बी हमारा क्या हो पूर्णांक, और जहाँ बी बराबर नहीं हो जीरो। तो हमने क्या किया कि रूट पाँच equal to A by B, तो माना कि रूट पाँच एक परिमेय संख्या है, तो रूट पाँच equal to A by B, तो क्योंकि हमारा परिमेय संख्या तो भिन्न के रूप में होता है, तो भिन्न के रूप में क्या आ गया ए बाय बी। हम पी वाई क्यू भी यहाँ पे दे सकते थे, कोई दिक्कत नहीं है, आप पी वाई क्यू भी, पी वाई क्यू के रूप में भी बना सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। अगर मान लीजिए हम यहाँ पे सी बाई ए के रूप में बनाएंगे तो नहीं बनेगा, क्यों नहीं बनेगा, बस बनेगा। यहाँ पे हम कुछ भी दे सकते हैं, ऐसा नहीं है कि हम ए बाई बी देंगे ही, पी वाई क्यू ही देंगे, ऐसा कुछ नहीं है। यहाँ पर हम कुछ परिमेय संख्या बस वो भिन्न के रूप में होना चाहिए। क्या होना चाहिए? वो भिन्न के रूप में होना चाहिए, और बी बराबर जहाँ मतलब हर में जीरो नहीं होना चाहिए। अब देखिए यहाँ पे रूट पाँच बाई ए बी, अब हम क्या करेंगे, इसको दोनों तरफ वर्ग कर देंगे। क्या करेंगे, दोनों तरफ इसको हम वर्ग कर देंगे। अब देखिए दोनों तरफ वर्ग करने पर क्या करेंगे, वर्ग करेंगे तो रूट पाँच का स्क्वायर, रूट पाँच का square equal to A by B का स्क्वायर। तो यहाँ पर देखिए अगर हम रूट को रू, रूट का किसी भी चीज़ में स्क्वायर करते हैं, जैसे कि रूट का स्क्वायर करते हैं वो हमारा क्या होता है, रूट से निकल जाता है। जैसे कि देखिए रूट पाँच, यहाँ पर हम इसको यहाँ पे दो है तो हम दो बार तो लिखेंगे, तो रूट पाँच गुने रूट पाँच हुआ, रूट पाँच गुने रूट पाँच हुआ। इसको हम आप ऐसे लिखेंगे ना, ऐसे तो लिखेंगे ट्वेंटी फाइव। तो हम हमने हमने आपको क्या बताया था कि परिमेय संख्या में रूट पच्चीस होता है। यहाँ पे देखिए पाँच का तो हमारा पूर्ण वर्ग होता है ना, यहाँ पर हम पाँच का स्क्वायर लिख सकते हैं, तो ये हमारा क्या हो गया, दो आ गया पाँच, यहाँ पर ये पाँच निकल सकता है। तो जब हम रूट को रूट से गुना करेंगे तो हमारा ये फाइव ही निकलेगा। ये फाइव हुआ। यहाँ पर अगर हम इसको स्क्वायर किए, यहाँ पर क्या आ गया, ए स्क्वायर बी स्क्वायर। अब हमारा देखिए हमने इसको क्या किया, कोना कोनी इसको हम यहाँ पे क्या किए, यहाँ पे इसमें कुछ नहीं तो एक है, इसलिए हमने कोना कोन कोना कोनी गुना किया। अब देखिए यहाँ पे जब हम ए स्क्वायर को इधर ले लिए, जब वन को हम ए स्क्वायर से गुना करेंगे तो इधर आ जाएगा ए स्क्वायर, और फिर फाइव को हमने क्या किया, बी स्क्वायर से गुना किया, इसको हमने फाइव बी स्क्वायर, तो इसको हमने क्या मान लिया है, क्या मान लिया, इसको हम फर्स्ट मान लिए। अब चल ए स्क्वायर देखिए यहाँ पे इसको हमने क्या मान लिया है, फर्स्ट मान लिए। तो अब देखिए यहाँ पे ए स्क्वायर बराबर फाइव, क्यों ए स्क्वायर बराबर फाइव आपने क्यों दिया, यहाँ पे हमारा बी स्क्वायर किधर गया? आपके मन में सवाल उठ रहा होगा कि आपने ए स्क्वायर बराबर फाइव कैसे दे दिया, बी स्क्वायर हमारा क्या आ गया। यहाँ पे ए स्क्वायर बराबर फाइव का गुणज ये क्या है, फाइव का गुणज है, इसीलिए हमने यहाँ पे दिया। ए स्क्वायर बराबर फाइव हो गया हमारा, तो स्क्वायर स्क्वायर यहाँ से हट जाएगा ना, तो इसीलिए ए बराबर फाइव। अब गुणज के बारे में अच्छी तरह से नाइन्थ क्लास में आप पढ़े होंगे। तो ए स्क्वायर बराबर हमारा क्या हो गया, फाइव गुणज, इसको हमने क्या मान लिया, सेकेंड। अब क्या मान लिया, सेकेंड। अब हम देखेंगे, देखिए ए बराबर यहाँ पर फाइव एम, तो एम माना जहाँ एम कोई पूर्णांक हो, हमने मान लिया कि एम कोई पूर्णांक है, तो ए बराबर फाइव एम। फिर हमने अगर यहाँ पर ए माने तो यहाँ पर दूसरा कुछ मानेंगे ना, तभी तो हमारा सिद्ध होगा। तो ए स्क्वायर बराबर क्या हो गया यहाँ पे फाइव, तो हम यहाँ पर भी ए बराबर फाइव एम माना कि जहाँ एम कोई पूर्णांक है, और दोनों तरफ हम अब क्या करेंगे, वर्ग करेंगे। तो वर्ग करेंगे तो देखिए यहाँ पर ए स्क्वायर ए स्क्वायर हम दोनों तरफ वर्ग करेंगे, ए स्क्वायर यहाँ पर आएगा, यहाँ पर क्या आ गया फाइव एम का स्क्वायर। तब ए स्क्वायर इक्वल टू हमने फाइव बी स्क्वायर दिया, क्यों, क्योंकि यहाँ पे देखिए हमको दिया है समीकरण सब फर्स्ट से, समीकरण फर्स्ट से हमारा क्या है, ए स्क्वायर बराबर फाइव बी स्क्वायर, तो हम लिख सकते हैं यहाँ पर ए बराबर ए स्क्वायर बराबर फाइव बी स्क्वायर। और यहाँ पर हम फाइव को अगर हम करेंगे मतलब स्क्वायर करेंगे तो कितना आएगा, फाइव एम गुने फाइव एम, तो फाइव एम का कितना हो गया, मतलब फाइव फाइव ट्वेंटी फाइव, और यहाँ पर मल्टीप्लेक्शन पावर हमारा क्या होता है, ऐड होता है, तो यहाँ पर कितना हो जाएगा टू, वन और वन टू, तो वही आया समीकरण फर्स्ट से। तो हमने क्या दे दिया फाइव, यहाँ पर ए स्क्वायर की जगह पर फाइव बी स्क्वायर और ट्वेंटी फाइव मीटर स्क्वायर। अब यहाँ पर देखिए क्या है हमारा, तो बी स्क्वायर, बी स्क्वायर बराबर हम यहाँ पर मल्टीप्लाई में, तो यहाँ पर क्या आ जाएगा डिवाइड में, डिवाइड में तो ये जब इसको हम क्या करेंगे, इसको हम ऐसे करके फाइव या फाइव ट्वेंटी फाइव, फाइव से कट गया हमारा, तो कितना आ गया फाइव मीटर स्क्वायर। अब देखिए यहाँ पर भी हमको बी स्क्वायर बराबर फाइव मीटर स्क्वायर निकला, तो यहाँ पर भी बी स्क्वायर बराबर फाइव का क्या है, गुणज है, क्या है का गुणज है, तो B square equal to five, इसको हमने क्या मान लिया था थर्ड का, थर्ड समीकरण, यहाँ इसको हम सेकेंड माना था, इसको हमने थर्ड मान लिया है। अब देखिए यहाँ पे, यहाँ पे देखिए क्या है, समीकरण सेकंड और समीकरण थर्ड से हम पाते हैं, समीकरण सब सेकंड और थर्ड से, तो हमारा समीकरण सेकंड की तरह यहाँ पर है और समीकरण थर्ड यहाँ पर है। तो समीकरण फर्स्ट थर्ड से हम पाते हैं कि ए और बी का उभयनिष्ठ गुणनखंड कितना है, फाइव है। तो दोनों का देखिए यहाँ पर भी ए स्क्वायर फाइव का गुणज है, यहाँ पर बी स्क्वायर फाइव का गुणज है, तो दोनों में हमारा उभयनिष्ठ गुणनखंड क्या है, फाइव है। तो अतः हमारा मानना गलत है, क्या है यहाँ पर, अतः हमारा मानना गलत है। अब ये हमारा सिद्ध हो गया है।
अतः रूट पाँच एक क्या है, अतः रूट पाँच एक परिमेय संख्या नहीं है। रूट पाँच एक क्या है, परिमेय संख्या नहीं है, अतः एक, अतः एक अपरिमेय संख्या है। तो पाँच हमारा यहाँ पर क्या था, गुणज था, तो यहाँ पे रूट पाँच था, वहाँ पे तो रूट पाँच एक परिमेय संख्या नहीं है, तो एक, अतः यह एक अपरिमेय संख्या, तो ये हमारा सिद्ध हो गया। चलिए आप देखते हैं हमारे exercise-1.3 का दूसरा सॉल्यूशन, दूसरा प्रॉब्लम क्या है। तो देखिए दूसरा प्रॉब्लम हमारा क्या है, सिद्ध कीजिए कि तीन प्लस दो रूट पाँच एक अपरिमेय संख्या है। जितना कि ये क्वेश्चन हमारा यहाँ पे देखिए, जहाँ कि अकेला दिया रहे कि जो रूट पाँच सिद्ध कीजिए कि रूट तीन सिद्ध कीजिए कि रूट दो सिद्ध कीजिए, तो उस त-, इस क्वेश्चन सब में मैं थोड़ा डिफिकल्ट होता है। डिफिकल्ट नहीं होता है, ईजी होता है, लेकिन बस वहाँ उसका क्या हो जाता है, लॉन्ग हो जाता है। ऐसा क्वेश्चन आपको बस फाइव नंबर ही क्वेश्चन पूछेगा। अब यहाँ पर देखिए सिद्ध कीजिए कि तीन प्लस दो रूट पाँच एक ऊपर, जितना ये देखने में लगता है उतना ये है नहीं, ये बहुत ही, बस आपको एक स्टेटमेंट लिखना है और ये हमारा क्वेश्चन सॉल्व हो गया। तो चलिए इसका देखते हैं। तो देखिए यहाँ पर इस क्वेश्चन में उतना है नहीं जितना आपको स्टेटमेंट दिख रहा है, आप क्वेश्चन देख के स्टेटमेंट लिख सकते हैं। देखिए जैसे कि देखिए ये पहले, पहले हम प-, क्या लेंगे, अपरिमेय संख्या, तो पहले तीन प्लस दो रूट पाँच में अपरिमेय संख्या कौन सा है, तो ये है, ऑफकोर्स ये है दो रूट पाँच, या जहाँ पर भी रूट हो तो वहाँ पर तो अपरिमेय संख्या होना ही है। तो पहले दो रूट पाँच में, दो रूट पाँच में दो एक परिमेय संख्या है, क्या यहाँ पे, यहाँ पे क्या है, दो, पहले दो रूट पाँच में यहाँ पे देखिए दो एक क्या है, परिमेय संख्या, इसमें दो एक परिमेय संख्या है और रूट पाँच एक अपरिमेय संख्या है, क्या है, और रूट पाँच एक अपरिमेय संख्या। दो हमारा क्या हो गया, परिमेय, इसमें देखिए दो हमारा क्या हो गया, परिमेय हो गया ना, परिमेय, और हमारा रूट पाँच क्या हो गया, रूट पाँच ये हमारा अपरिमेय हो गया, क्या हो गया, अपरिमेय हो गया। तो यही कह रहा है कि अब ऐसा ही क्वेश्चन में लिखिएगा कि पहले दो रूट पाँच में दो एक परिमेय है और रूट पाँच एक अपरिमेय संख्या। हम जानते हैं कि एक परिमेय, हम अपने को बताया था कि एक परिमेय शून्य के अतिरिक्त, शून्य को छोड़कर और एक अपरिमेय संख्या का गुणनफल हमेशा एक परिमेय संख्या होता है। हमने आपको क्वेश्चन बताया था अपरिमेय संख्या में जो हमारा एक परिमेय संख्या और एक अपरिमेय संख्या का चाहे हम ऐड करें, चाहे हम मल्टीप्लाई करें, चाहे हम सब्ट्रैक्शन करें, कुछ भी हो वो हमारा क्या होता है, वो अपरिमेय संख्या ही होता है। तो यहाँ पर भी देखिए, यहाँ परिमेय संख्या और अपरिमेय संख्या क्या है, मल्टीपल है, मल्टीपल है ना। तो शून्य के अतिरिक्त हम बस वही लिखेंगे कि एक परिमेय शून्य के अतिरिक्त और एक अपरिमेय संख्या का गुणनफल हमेशा एक अपरिमेय संख्या होता है। क्या होता है, हमेशा एक अपरिमेय संख्या होता है। अतः दो रूट पाँच एक अपरिमेय संख्या, इतना तुम्हारा सिद्ध हो गया कि दो रूट पाँच एक अपरिमेय संख्या है।
हो गया ना। अब यहाँ पर देखिए, तो अब हम पहले हमने क्या देखा दो रूट पाँच में, अब हम पूरा क्वेश्चन को लेंगे तो हमारा तीन प्लस दो रूट पाँच। अब तीन प्लस दो रूट में दो रूट पाँच में तो तीन एक परिमेय संख्या था, हमने इसको तो सिद्ध किया कि और दो रूट पाँच एक अपरिमेय संख्या है, तो इसमें तीन एक परिमेय संख्या और दो रूट पाँच एक अपरिमेय संख्या। क्यों? ये रूट के अंदर तो है नहीं, तो ये तो हमारा ऑफकोर्स परिमेय संख्या है, तो तीन एक परिमेय संख्या है और दो रूट पाँच एक अपरिमेय संख्या है। तो हम जानते हैं, क्या हम जानते हैं कि हम जानते हैं कि देखिए हम जानते हैं कि एक अपरिमेय संख्या का योगफल हमेशा एक अपरिमेय संख्या होता है। एक परिमेय संख्या का योगफल हमेशा एक अपरिमेय संख्या होता है। यहाँ पर भी देखिए, ये तो हमने सिद्ध किया कि पहले पहले हमने ये सिद्ध किया कि अपरिमेय संख्या है ना, फिर यहाँ पर देखिए एक परिमेय संख्या, यहाँ पर देखिए एक परिमेय संख्या और एक अपरिमेय संख्या का ऐड किया गया है, किया गया है ना। तो यही हमको बस स्टेटमेंट में लिखना है कि एक परिमेय संख्या और एक अपरिमेय संख्या का योगफल हमेशा एक अपरिमेय संख्या, अतः तीन प्लस दो रूट पाँच एक अपरिमेय संख्या। बस आप क्वेश्चन को देख के बस एक स्टेटमेंट लिख दीजिए, ये क्वेश्चन हमारा सॉल्व हो गया। और रूट पाँच में तो हमको पी वाई क्यू के रूप में मानना था, क्योंकि वहाँ पर तो कोई परिमेय संख्या और अपरिमेय संख्या ना ऐड दिया था, ना सब्ट्रैक्शन ना मल्टीप्लाई, तो उसको तो हमको उसे सिद्ध करके दिखाना था। लेकिन यहाँ पर तो मल्टीप्लाई जो मल्टीप्लाई सब्ट्रैक्शन ऐसा कुछ दिया है, तो आप एक स्टेटमेंट लिखिए कि वो एक परिमेय संख्या और अपरिमेय संख्या, हम जानते हैं कि परिमेय संख्या और परिमेय संख्या का योगफल या सब्ट्रैक्शन या कुछ भी, ये एक अपरिमेय संख्या ही होता है, अतः यह हमारा एक अपरिमेय संख्या। यहाँ पर भी देखिए ये अतः तीन प्लस दो रूट पाँच एक अपरिमेय संख्या है। चलिए अब हम तीसरा क्वेश्चन का सॉल्व करते हैं। तो देखिए हमारा तीसरा क्वेश्चन क्या है कि सिद्ध कीजिए कि निम्नलिखित संख्या की अपरिमेयता, यहाँ पर पहला दूसरा तीसरा। तो हमने आपको दो क्वेश्चन का इस आज सॉल्यूशन बताया, तो ये वीडियो बहुत लंबा हो गया आपको समझाने के लिए, बस ये वीडियो थोड़ा लंबा नहीं होगा, हम अगले वीडियो में इसका सॉल्यूशन देंगे। तो आपको ये दोनों वीडियो अगर आपको अच्छे से समझ में आ गया है, तो आपको अगर कुछ भी इस चैनल से सीखने के लिए मिला है तो आप प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अपने दोस्तों के दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, जिनको भी इस वीडियो की ज़रूरत है आप उन तक पहुंचाइए। Thanks for watching.